नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको पेट साफ करने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताएंगे। आज के समय में हमारी व्यस्त जीवन शैली और खाने पीने की गलत आदतों की वजह से पेट से संबंधित कई समस्याएं होने लगती हैं, जैसे कि गैस, बदहजमी, पेट दर्द आदि। इन सब के अलावा एक और समस्या है जिससे हर व्यक्ति को रोज सुबह सामना करना पड़ता है, वो है पेट का साफ ना हो पाना। कुछ लोग पेट साफ करने के लिए चूर्ण का सहारा भी लेते हैं, लेकिन कभी-कभी उससे भी कोई इलाज नहीं होता है। लेकिन आज हम आपको पेट साफ करने के कुछ ऐसे उपायों के बारे में बताएंगे जिससे आपको बहुत ही फायदा मिलेगा। तो आइए जानते हैं उन घरेलू नुस्खों के बारे में। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। खाने में लहसुन का सेवन ज़रूर करना चाहिए क्योंकि यह मल को मुलायम कर आपकी आंतों से आसानी से बाहर करने की क्षमता रखता है। इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी के गुण पाए जाते हैं जो पेट की सूजन को कम करता है। आप चाहें तो रोज़ाना लहसुन की एक दो कलियां भी खा सकते हैं। इससे आपकी आंतें स्वस्थ रहेंगी और पेट भी साफ हो जाएगा। आप मेथी का भी सेवन कर सकते हैं। रोज़ाना सोने से पहले एक चम्मच मेथी का चूर्ण गुनगुने पानी से ले लीजिए। सुबह आसानी से इससे आपका पेट साफ होने लग जाएगा। इसके अलावा आपको रोज़ाना दही का भी सेवन करना चाहिए, जो आपके पेट में लाभदायक बैक्टीरिया की कमी को पूरा करते हैं। आंवले पाउडर के सेवन से भी आपको बहुत ही फायदा मिलेगा। रोज़ रात को सोने से पहले एक चम्मच आंवले पाउडर का सेवन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी साबित हो सकता है। शहद हमेशा ही लिए आपके लिए फ़ायदेमंद होता है। रात को सोते समय एक चम्मच शहद हल्के गुनगुने पानी में मिलाकर पी जाइए। इससे सुबह पेट एकदम साफ हो जाएगा। यही नहीं, आप सुबह एक नींबू को हल्के गर्म पानी में निचोड़कर उसमें शहद मिलाकर भी पी सकते हैं। इससे भी आपको फ़ायदा होगा। अजवाइन बरसों से पेट की समस्याओं के लिए रामबाण औषधि मानी जाती है।
रात को सोते समय दो चम्मच अजवाइन को एक गिलास पानी में भिगो दीजिए। सुबह इस अजवाइन के पानी को उबालकर आधा कर लें और छान कर फिर पी जाइए। इससे पेट एकदम से साफ हो जाता है। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।